हाय फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, हमारे यहाँ जबलपुर का मौसम तो ख़राब चल रहा है, बारिश हो रही है और <laughs> ठंड भी बढ़ गई है। ठंड चली गई थी पर ऐसा लग रहा है कि वापस फिर से आ गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे marigold के प्लांट के बारे में कि हम इसकी कटिंग किस तरह से ग्रो कर सकते हैं। और मैं वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, marigold का जो पौधा होता है वो चाहे किसी भी वैरायटी का हो, छोटे वाले marigold हो, चाहे हाइब्रिड वैरायटी के हों, चाहे देसी वैरायटी के हों, बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसकी जो भीनी भीनी खुशबू होती है फूलों की, वो बहुत ही अच्छी लगती है। तो इस पौधे को घर पे लगाना अच्छा भी माना जाता है क्योंकि इसके फूल तो भगवान में चढ़ाए ही जाते हैं, साथ ही इसका एक आयुर्वेदिक महत्व भी होता है। जहाँ पर भी इस पौधे को लगाया जाता है वहाँ पर कीड़े मकोड़े और मच्छर मक्खियाँ वगैरह बहुत ही कम आती हैं। तो चलिए इसे लगाने की बात करते हैं। तो अगर इसे ग्रो करना चाहें तो ज़्यादातर हम सीड से ग्रो करते हैं। बीजों से हम एक ही पौधे से, एक ही फूल से बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी जो सीज़न है इस टाइम पे इसमें marigold में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती रहती है, तो अभी इस सीज़न में अगर आप सीड से ग्रो करते हैं इस पौधे को तो बहुत टाइम लग जाता है। ये देखिए, इस तरह से जो काले सीड हो जाते हैं इसके, तो एक ही फूल से बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी आप इसे सीड से ग्रो करेंगे ना, तो पौधा बनने से लेकर फूल बनने तक के बहुत टाइम लग जाएगा और हो सकता है इसका फ्लावरिंग सीज़न भी ख़त्म हो जाए। तो इसके लिए हम इसकी लगाएँगे कटिंग। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पौधे की कटिंग ले ली है और अभी तो फ़िलहाल मैंने दो ही कटिंग ली है क्योंकि इसके हर ब्रांच में ढेरों कलियाँ बनी हुई हैं, ये आप देख ही सकते हैं। तो मैंने ऐसी बर्ड्स बनी कटिंग को ही ले लिया है क्योंकि बिना कली वाली कोई भी कटिंग नहीं थी। तो ये देखिए, इस तरह से नोड एरिया वाली कटिंग को लिया है मैंने और हो सके तो आप अच्छे शार्प चाकू या शार्प कैंची का यूज़ करें। तो ये देखिए, दो कटिंग ले ली है और अब इसे हम इस कटिंग को मिट्टी में लगाएँगे। इनकी कटिंग लगाना बहुत ही आसान होता है। तो ये देखिए, कटिंग लेकर तैयार कर ली है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है कि कटिंग में जितनी भी बर्ड वगैरह बनी थी सबको मैंने कट कर दिया और नीचे की पत्तियों को इस तरह से हटा दिया है नोट के पास की। तो ये देखिए, इस तरह से सारी पत्तियाँ हटा दी, सारे बर्ड्स हटा दिए हैं। अब ये कटिंग तैयार है लगने के लिए। और ये देखिए, मैंने मिट्टी यहाँ पर रखी हुई है। तो ये एक गार्डन सॉइल है सिंपल, तो पहले की सॉइल है पॉट में और इसके साथ मैंने मिला दिया है कंपोस्ट। तो ये वर्मी कंपोस्ट है फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसमें लीफ कंपोस्ट मिला सकते हैं या फिर गोबर की खाद भी इस पौधे के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसमें अगर आप कुछ नहीं भी डालते हैं, गोबर की खाद सिर्फ डाल देते हैं तो भी ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहता है।
तो ये देखिए हमने मिट्टी बना करके तैयार कर ली है और अब इस मिट्टी के अंदर हम इसके कटिंग को ग्रो करेंगे। तो कटिंग जब आप लगाते हैं तो ध्यान रखें कि जो नोड एरिया हमने तैयार किया है नीचे वाला, उस नोड एरिया को पूरी तरह से मिट्टी के अंदर दबाना है और अच्छे से दबाना है। तो चलिए दबा देते हैं। फ्रेंड्स, कई बार एक हाथ से वीडियो बनाने में आ, हम एक हाथ का यूज़ करके नहीं कर पाते हैं। तो चलिए ये देखिए दो कटिंग्स हमने लगा दिए, तो मैं लगा के दिखा रही हूँ। इस तरह से नोड एरिया अच्छे से दबा दिया है मिट्टी में और अब इसके बाद इसमें अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए। ये देखिए इस तरह से। और आपकी जो मिट्टी हो ना बहुत अच्छे से वेल ड्रेन सॉइल होना चाहिए, जिससे पानी अच्छे से इसके अंदर एब्सॉर्ब कर सके और नीचे से निकल जाए। तो इस तरह की मिट्टी आपको बनाना है। तो ये देखिए कटिंग लगकर है तैयार और बहुत जल्दी इसमें रूटिंग हो जाती है। थोड़े ही दिनों में इसमें रूटिंग भी आपको देखने को मिल जाएगी और जैसे ही ब्रांचेस निकलना स्टार्ट होंगी उसमें आप बहुत जल्दी फ्लावरिंग भी पा लेंगे। तो आप भी इस तरह से कटिंग लगा लीजिए marigold की। बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। बाय।